नमस्कार दोस्तों, आज के इस क्लास में देखने वाले हैं उपसर्ग से संबंधित सभी OBJECTIVE प्रश्न के बारे में। एग्जाम में जो भी OBJECTIVE प्रश्न पूछे गए हैं या फिर पूछे जा सकते हैं, सभी OBJECTIVE क्वेश्चन को देखने वाले हैं। हिन्दी व्याकरण Bihar Board Class_12th के उपसर्ग से संबंधित OBJECTIVE क्वेश्चन देखने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, विकास शब्द में कौन सा उपसर्ग है? उपसर्ग का मतलब ये होता है कि जो शब्द पहले जुड़कर उस शब्द का अर्थ बदल देता है उसे ही उपसर्ग बोलते हैं। तो विकास शब्द में कैसा उपसर्ग है आपको बताना है। तो विकास शब्द में कैसा उपसर्ग है? सही उत्तर ए नंबर इसका सही उत्तर है। चलिए देखिए, ये तो तीनों नहीं हो सकता है, ये नहीं हो सकता क्योंकि ये इधर का है और ये इधर है। ठीक है, ए नंबर इसका सही उत्तर है। अतिरिक्त शब्द में उपसर्ग बताना है। तो अतिरिक्त शब्द में कैसा उपसर्ग है? जो कि आगे लगा हुआ है, अ है, ठीक है, अति है, अतिरि है या फिर अतिरिक्त है। तो सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, तो बी नंबर इसका सही उत्तर है। अतिरिक्त में उपसर्ग है अति, अति जो रिक्त। ठीक है, निवास, निवास शब्द में उपसर्ग कैसा है? तो निवास शब्द में उपसर्ग क्या होगा? नीव होगा। निवा, नीव, नी। सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी नंबर इसका सही उत्तर है। ठीक है, आगे देखते हैं। भर पेट, भर पेट में कौन सा उपसर्ग है? भ, भा, भर, अ। सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? सही उत्तर है भर। सी नंबर इसका सही उत्तर है। ठीक है, भर पेट में सी नंबर सही उत्तर है। आगे देखते हैं, पुरातन में कौन सा उपसर्ग है? पु, पूर, उ, पूरा। तो सही उत्तर कौन सा है पुरातन में? पुरातन का सही उत्तर है डी, पूरा। पूरा सही उत्तर है, पूरा जोड़तन, पुरातन। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। अनुसरण में कौन सा उपसर्ग है? सही उत्तर बताना है इसका। अनुसरण में कैसा उपसर्ग है? अ है, अन है, अनु, अन्य। सही उत्तर चारों ऑप्शन में से कौन सा हो जाएगा? सही उत्तर है सी नंबर। सी नंबर इसका सही है, अनुसरण, अनुसरण उपसर्ग है। आगे देखते हैं, अभियोजन, अभियोजन में कौन सा उपसर्ग है? अ है, अन है, अभि है, अन्य है। तो अभियोजन में सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो सही उत्तर है अभि, अभि, अभि। सी नंबर इसका सही उत्तर है, अभियोजन।
आगे देखते हैं, प्रख्यात में कौन सा उपसर्ग है? प्रख, तो, आत, प्र। सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रख्यात का? तो डी नंबर इसका सही उत्तर है, डी नंबर इसका सही उत्तर है। प्रख्यात में प्र उपसर्ग लगा हुआ है। ठीक है, आगे देखते हैं, बेइंसाफी, बेइंसाफी में कौन सा उपसर्ग है? तो बेइंसाफी में जो उपसर्ग आपको बताया जा रहा है वो बे है, इन है, बेइन है, बेई है। तो नौमा का सही उत्तर क्या हो जाएगा? नौमा का सही उत्तर हो जाएगा बे, बेजोड़ इंसाफी। ठीक है, उपसर्ग को पहचानने का एक ही तरीका है कि जब हम किसी शब्द में उपसर्ग खोजते हैं तो उस, उस एक शब्द को अलग करते हैं, सॉरी एक अक्षर को अलग करेंगे, ऐसा जो निरर्थक शब्द को अलग करेंगे और जो सार्थक शब्द बनेगा तो जो निरर्थक शब्द हटाए हैं, निरर्थक अक्षर, वो होगा उपसर्ग। उपसर्ग में उपसर्ग का कोई अर्थ नहीं होता है, वो उपसर्ग किसी शब्द में जुड़कर उस शब्द का अर्थ बदल देता है। जैसे बे, ठीक है, अति, ये कुछ उपसर्ग हैं, ठीक है, वो किसी शब्द में जुड़ जाता है। ठीक है, तो देखिए बेइंसाफी में प्रयुक्त उत्तर है बे इन, बेइन, बेई। तो बेइंसाफी में बे है, ए नंबर सही उत्तर है। ठीक है, प्रत्यय, जैसे हम प्रत्यय पढ़ते हैं तो प्रत्यय में क्या होता है, आ, लास्ट में जैसे भलाई में आई लग जाता है तो कुछ सब अर्थ नहीं हो पाता। ठीक है, तो प्रतिकूल देखते हैं इसका, प्रतिकूल में कौन सा उपसर्ग है पूछा जाएगा। प्रतिकूल में कौन सा उपसर्ग है? प्र है, सॉरी परी है, प्रति है, प्र है, प्रा है, तो परा है। सही उत्तर क्या हो जाएगा दसवां का? तो प्रतिकूल में सही उपसर्ग कौन सा हो जाएगा? बी नंबर इसका सही उत्तर है। देखिए प्रति में प्रतिकूल है, प्रतिकूल में सही उपसर्ग प्रति है, दस का बी नंबर सही उत्तर है। अनुवाद में कौन सा उपसर्ग है? अनुवाद में उपसर्ग है अव, अनु, अन, अ। अनुवाद में सही उपसर्ग क्या हो जाएगा अब? अनुवाद, अनुजोड़वाद, तो अनुवाद, बी नंबर इसका सही उत्तर है। ठीक है, आगे देखते हैं, निर्वाह में कौन सा उपसर्ग है? निर्वाह, निरी, नी, निर, डी, ये VVI क्वेश्चन है, इसका आंसर बताइए क्या होगा? इसका सी नंबर इसका सही उत्तर है, निर, क्योंकि जगह निर जोड़ वाह, वाह तो शब्द है ही, लेकिन निर जोड़ वाह, ठीक है, सी नंबर इसका सही उत्तर है। आगे देखते हैं हम, बेईमान में कौन सा उपसर्ग है? बेइन, बेई, बे इन। बेईमान में कौन सा उपसर्ग है? तो बेईमान, तो बे को अलग कीजिए जिसका अर्थ है नहीं है, तो बेईमान, ईमान का अर्थ है, तो बे हो गया उपसर्ग। आगे देखिए, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? किस शब्द में हुआ है? उपकार, लाभदायक, पढ़ाई, अपनापन। तो नीचे दिए गए ऑप्शंस में किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है उसके बारे में आपको बताना है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा?
बताइए, इसमें हुआ लाभदायक नहीं, उप में, उप का अर्थ होता है नहीं होता है, लेकिन कार का अर्थ होता है। तो उपसर्ग हुआ शब्द जिसका अर्थ तो नहीं होता, लेकिन वो किसी शब्द में जुड़कर उस उस शब्द का अर्थ ही बदल देता है। तो उप एक उपसर्ग है जो कार में जुड़कर उसे उपकार बना देता है। ठीक है दोस्तों, तो ए नंबर इसका सही उत्तर है। ठीक है, ये पढ़ाई जो है प्रत्यय है, इसमें आई उपसर्ग लगा हुआ है, सॉरी आई प्रत्यय लगा हुआ है। ठीक है, तो ये प्रत्यय का उदाहरण हो जाएगा, ये उपसर्ग का। तो उपसर्ग का सही उदाहरण क्या हो जाएगा? ए नंबर इसका सही उत्तर है। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं, विज्ञान में कौन सा उपसर्ग है? अन, ज्ञान, वी, विज्ञ। तो विज्ञान में सबसे मतलब कि उपसर्ग कौन सा है विज्ञान में? तो वी जोड़ ज्ञान, तो वी कहाँ दिख रहा है? सी नंबर, तो सी नंबर इसका सही उत्तर है। आगे देखते हैं, संस्कार में कौन सा उपसर्ग है? संस्कार में कौन सा उपसर्ग है? संस, सम, सम्स, सन। तो 16 का सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी नंबर इसका सही उत्तर है, सम जोड़कार, संस्कार। ठीक है, तो सही संस्कार VVI क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर हो जाएगा सम, बी नंबर इसका सही उत्तर है। ठीक है, आगे देखते हैं, रोहित, रोहित में कौन सा उपसर्ग है? तो रोहित में कौन सा उपसर्ग है? सॉरी, ये रोहित नहीं है, पुरोहित है। ये रोहित ना होकर क्या है? पुरोहित। ठीक है, पुरोहित। तो पुरोहित में कौन सा उपसर्ग है? तो देखिए, पूरा, पूर, पुरस, पुरुष, पुरह, तो क्या हो जाएगा? तो सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा सत्रहवां का बताइए? पुरोहित। तो सही उत्तर है इसका डी नंबर, पुरह जोड़, तो पुरह इसका सही उत्तर है। पुरोहित में पुरह उपसर्ग का यूज किया गया है। ठीक है, तो डी नंबर इसका सही उत्तर है। पुरोहित में कैसा उपसर्ग है? पुरह उपसर्ग है। ठीक है, ये बी नंबर पूर्व नहीं होगा, पुरह होगा। ठीक है, आगे देखते हैं, संकल्प, संकल्प में कैसा उपसर्ग है? स है, सन है, सम है, स है। तो संकल्प में कैसा उपसर्ग है? तो संकल्प, स जोड़ कल्प, तो संकल्प में इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी नंबर इसका सही है, संकल्प। 18 का सही उत्तर क्या है बताइए? स जोड़ कल्प या सम जोड़ कल्प? संकल्प, सम जोड़ कल्प, संकल्प हो जाएगा। तो सी नंबर इसका सही उत्तर संकल्प में। ठीक है, आगे देखते हैं, स्वागत, स्वागत में कौन सा उपसर्ग है? तो स है, सम है, स्व है, सु है। तो स्वागत में कौन सा उपसर्ग है? डी नंबर, सु जोड़ आगत होता है स्वागत का, तो डी नंबर इसका सही उत्तर है। आगे देखते हैं, उपवन, उपवन में कौन सा उपसर्ग है? उ है, उप है, उप है, अप है। तो उपवन में सही उत्तर क्या हो जाएगा? उपवन में कौन सा उपसर्ग का यूज किया गया है? तो उपवन में सही उत्तर उप का यूज किया गया है, बी नंबर इसका सही उत्तर है। आगे देखते हैं, ठीक है, आगे देखते हैं। प्रतिनिधि में कौन सा उपसर्ग है? प्रति, पति, सॉरी प्रति, प्रति, प्रेत, इनमें से कोई नहीं। ये दोनों शब्द में अलग अलग है, ठीक है, इसमें बस मात्रा का हेरफेर है। तो 21 का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए नंबर, ए नंबर इसका सही उत्तर है। जैसा मात्रा होगा उसी आधार पर देंगे, ठीक है, प्रति है तो प्रति है, ए इसका सही उत्तर है। आगे देखते हैं, उपवास में कौन सा उपसर्ग है? तो उपवास में कौन सा उपसर्ग है? उप है, उप। तो उप ए नंबर इसका सही उत्तर है या ए सी नंबर, दोनों सही दिख रहा है, ठीक है, लेकिन इसमें हलंत हो जाएगा अगर ऑप्शन देखा जाए तो। मान लीजिए इसमें हलंत है तो ए नंबर इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो उपवास में सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, मिस प्रिंट हो गया था तो उप में मान के चलिए ये हलंत है तो ए नंबर इसका सही उत्तर है उप हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, अपलक में कौन सा उपसर्ग है? तो अपलक में कौन सा उपसर्ग? अप है, अपल है, अप है, अ है। तो 25 का सही उत्तर क्या हो जाएगा? अपलक में, एक मिनट एक मिनट, अपलक है ना, तो अ इसका सही उत्तर है। पलक का अर्थ होता है ना, अ का अर्थ नहीं है, तो अपलक है, तो अ इसका सही उत्तर है, अ में अ उपसर्ग है अपलक में, ठीक है। आगे देखते हैं, अभिनंदन, अभिनंदन शब्द निहित उपसर्ग है। अभिनंदन शब्द में कैसा उपसर्ग का यूज किया गया बताइए, कैसा उपसर्ग है? अभी है, अ है, अब है, अभिन है। तो अभिनंदन में आपको उपसर्ग बताना है, तो अभिनंदन में ए नंबर इसका सही उत्तर है, अभिनंदन, अभिनंदन, ए नंबर इसका सही उत्तर है। आगे देखते हैं, अवकाश, अवकाश शब्द में निहित उपसर्ग है अ, अव, अवका, अव, अवक। तो 25 का सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी नंबर इसका सही उत्तर है, अव। तो अवकाश का सही उत्तर क्या हो जाएगा? अव, अव जोड़ काश, तो बी नंबर इसका सही उत्तर है। अनचाह, आगे देखते हैं, अनचाहा, अनचाहा शब्द में निहित उपसर्ग है, कैसा निहित उपसर्ग है? अन, अन, अप, अ। तो अनचाहा में सही उत्तर क्या हो जाएगा? कौन सा उपसर्ग हो जाएगा? अन जोड़ चाहा, ए नंबर हो जाएगा या बी नंबर हो जाएगा बताइए। इधर हो गया अवकाश हो गया, अनचाहा देख रहे थे, तो अनचाहा का 26 का सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी नंबर होगा। अनचाहा इसमें ये ए नंबर नहीं होगा क्योंकि इसमें हलंत का यूज किया गया, हलंत नहीं यूज करना है, ठीक है। देखिए बी नंबर इसका सही उत्तर होगा, ए नंबर नहीं होगा, ये सही है, अनचाहा शब्द में निहित उपसर्ग है। आगे देखते हैं, उनचास, उनचास शब्द में निहित उपसर्ग हैं, तो उनचास में उन है, उ है, अन है, उ है, तो सही उत्तर कैसा हो जाएगा? तो 27 का सही उत्तर आपके पास होना चाहिए उन। उनचास में उन लगा हुआ है, ठीक है, तो ए नंबर इसका सही उत्तर है, उनचास में उपसर्ग लगा हुआ है उन। आगे देखते हैं, प्र उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है, तो प्र उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है। प्र जोड़ ति, प्रतिशोध, प्र योग ये है, प्रयास है, प्रक्रिया, लेकिन ए नंबर नहीं है, क्योंकि तिशोध होता है, तिशोध ऐसा कोई ऐसा शब्द है दुनिया में तिशोध नहीं, शोध शब्द तो है लेकिन तिशोध नहीं है, इसलिए ए शब्द नहीं है। ये तीनों सही है लेकिन ये शब्द नहीं है, मतलब योग शब्द होता है, यास होता है, क्रिया होता है, तो सब में प्र प्र लग के उसका अर्थ चेंज हो गया। लेकिन शोध शब्द होता है लेकिन उसमें प्रति उपसर्ग लगा हुआ है, प्र उपसर्ग नहीं लगा हुआ है, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? प्रतिशोध। एक ऐसा शब्द है जिसमें प्र उपसर्ग नहीं प्रति उपसर्ग लगा हुआ है, ठीक है। आगे देखते हैं, नी उपसर्ग से निहित शब्द नहीं है, तो नी हित है, नी कुंज है, नी धन है, निर्गुण नहीं है। क्यों नहीं है? तो निर्गुण नहीं है कि इसमें निर उप, उपसर्ग लगा है, निर उपसर्ग लगा हुआ है, ठीक है, निर उपसर्ग यूज किया गया है। तो उनतीस का डी नंबर सही उत्तर है, तो डी नंबर सही उत्तर है। आगे देखते हैं, निर उपसर्ग, निर उपसर्ग से निर्मित, सॉरी आगे देखते हैं, यही है, निर है, निर उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है। निर्दोष, निर्जल, निर्दोष, सॉरी निर्देश, निरंजन, तो निर्गुण से, सॉरी निर उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है, डी नंबर नहीं है। क्यों नहीं है? नी जो रंजन है, नीर इसमें नहीं उपसर्ग हुआ है, नी का यूज हुआ है। ऊपर से लेके नीचे, ए से लेके सी तक में निर उपसर्ग का यूज हुआ है, लेकिन निरंजन में नी उपसर्ग का यूज हुआ है, जैसा कि पीछे वाले क्वेश्चन में देखे थे। इसमें नी उपसर्ग है तो इसमें निर उपयोग हुआ है, डी नंबर। और इसमें देखिए डी नंबर में नी उपसर्ग यूज हुआ है, तो ठीक है, ऐसे क्वेश्चन दे दिया जाता है। आगे देखते हैं, तो इसका डी नंबर इसका सही उत्तर है कि इसमें नी का उपसर्ग का यूज हुआ, निर का नहीं, ठीक है, नी का यूज हुआ। आगे देखते हैं, सम उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है। सम उपसर्ग सुमति, संहार, संबोधन, संविधान, तो 31 का सही उत्तर क्या हो जाएगा? सम उपसर्ग से, सम मतलब इसमें हलंत है, सॉरी इसमें हलंत लग जाएगा, इसमें हलंत लग जाएगा, म में, सॉरी एक मिनट, सम है ना तो इसमें हलंत लगा दीजिए, म में हलंत है, ठीक है, तो इसमें हलंत है। सुमति, संहार, संबोधन, संविधान, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए नंबर सही उत्तर है, ठीक है।
तो नहीं है। देखिए इसमें तो सम सम का उपसर्ग का यूज हुआ है, लेकिन लेकिन ए नंबर में सुमति में सु उपसर्ग का यूज हुआ है, सम उपसर्ग का उपयोग नहीं हुआ है। ठीक है, तो ए नंबर इसका सही उत्तर है, सुमति में सम उपसर्ग का यूज नहीं हुआ है। आगे देखते हैं, ए नंबर सही था इसका। आगे देखते हैं, स्वाभिमान में उपसर्ग है, स्वाभिमान में कैसा उपसर्ग है? स्व है, स्वा है, सौ है, सौ है। तो सही उत्तर बत्तीस का क्या हो जाएगा? तो बत्तीस का ए नंबर इसका सही उत्तर स्वाभिमान, स्वाभिमान। तो इस प्रकार दोस्तों एक से लेकर हमने बत्तीस तक के उपसर्ग से संबंधित सभी OBJECTIVE क्वेश्चन देखे देखे और जो भी OBJECTIVE क्वेश्चन एग्जाम पूछे गए थे वो भी हमने देखा। जैसे कि पहला क्वेश्चन से लेकर कुछ क्वेश्चन, जैसे देखिए ये भी 2019 में पूछा गया था, ये 2019 में पूछा गया था, ये भी 2019 में पूछा गया था। मतलब कि उपसर्ग से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये 2020 में पूछा गया था। और देखते हैं हम, देखिए 2018 में पूछा गया, 2018 में पूछा गया, 2020 में पूछा गया, 2020 में पूछा गया इंटर में, 2020 में पूछा गया। तो इस प्रकार दोस्तों एक से लेकर जो हम 32 तक OBJECTIVE क्वेश्चन देखे हैं उसमें से सभी OBJECTIVE क्वेश्चन को अगर हम अच्छी तरीके से देख लेते हैं तो सभी क्वेश्चन हमें ईजिली एग्जाम में बन जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार हमने उपसर्ग से संबंधित सभी OBJECTIVE क्वेश्चन को देखा, समझा। ठीक है दोस्तों, ओके।